हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं चटपटी मसालेदार पत्ते वाली pyaz ki sabji. सब अधिकतर लोग इसको फेंक देते हैं, यूज़ में बहुत कम लेते हैं। और यहाँ पे जितने भी इंग्रेडिएंट है वो मैं बता देती हूँ। यहाँ पे लिए पचास ग्राम पत्ते वाले प्याज, एक आलू जिसको मैंने इस साइज़ में काट लिया है, एक ग्रीन चिली, एक आधी चम्मच नमक, एक चम्मच धनिया और एक छोटा चम्मच जीरा और एक छोटा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया, एक चम्मच रेड चिली। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं पत्ते वाले pyaz ki sabji विथ आलू। तो यहाँ पे मैंने पैन चढ़ा दिया गैस पे और उसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच ऑयल। ऑयल को गर्म होने देंगे। देखिए फ्रेंड्स, ऑयल गर्म हो चुका है। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे जीरा। जीरा हम जीरे को लगने देंगे तड़का और गैस की फ्लेम बिल्कुल कम कर देंगे यहाँ पे। और इसमें ऐड करेंगे ग्रीन चिली। और इसके बाद में हम इसमें डालेंगे आलू, जिसको हमने इस साइज में काट लिया है। इसको तेल के साथ अच्छे तरह से फ्राई कर लेंगे। और इसमें ऐड करेंगे हल्दी एक छोटा चम्मच और आधे चम्मच नमक। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे पत्ते वाले प्याज। इसको अच्छे तरह से तेल के साथ मिला लेंगे सारे मसालों के साथ। और इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं होता है, आप भूल कर भी ना डालें। और एक चम्मच डालेंगे लाल मिर्च। लाल मिर्च डालने के बाद में इसमें ऐड करेंगे हमारा सूखा धनिया और इसको अच्छे तरह से मिला लेंगे मसालों को। बिल्कुल पानी का यूज़ नहीं होता। अगर आप भूल कर भी पानी डाल देंगे तो आपकी सब आपकी जो सब्ज़ी है वो बिल्कुल बेकार बन जाएगी। तो कभी भी पानी ना डालें। यहाँ पे हमने लिए एक टमाटर, जिसको हम एक छोटा टमाटर जिसको हमने इस तरह से छोटा-छोटा काट दिया है। आप चाहे तो टमाटर अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन टमाटर से सब्जी का स्वाद अलग ही हो जाता है। इसको ढककर रख देंगे करीबन दो मिनट के लिए और गैस के फ्लेम को कर देंगे बिल्कुल मीडियम। और ढक देखिए फ्रेंड्स, ढक्का हटा लेंगे, आलू को चेक करेंगे, बिल्कुल गल चुके हैं आलू। और गैस को कर देंगे बंद और इसको सर्व करेंगे एक बाउल में। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारी पत्ते वाली pyaz ki sabji बनकर तैयार है।